Hello everyone, जय भोलेनाथ। कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। अब जो हम रीडिंग करने जा रहे हैं वो देखेंगे कि आपके जो पार्टनर है सुबह से आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, सुबह के सुबह से क्या थिंकिंग है उनकी आपको लेकर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। याद रखना है ये एक जनरल रीडिंग है और टाइमलेस रीडिंग है। इस जनरल टाइमलेस रीडिंग को आप कभी भी देख सकते हो और हर बात आपसे रेजोनेट नहीं करेगी, जो नहीं करेगी उसको जाने देना है, ठीक है। Let's see आपके पर्सन सुबह से आपके बारे में क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। Silence, the source, integration, participation, beyond illusion, morality, adventure, thunderbolt, slowing down, guidance. Okay, जो राशियां यहाँ पर हैं वो है Aries, Sagittarius, Leo, Gemini, Aquarius, Libra, Capricorn, Taurus, Virgo. ठीक है, देखो मुझे यहाँ पर ऐसे फील हो रहा है जैसे मॉर्निंग से ये पर्सन काफी चुप है, ठीक है, बात ज्यादा नहीं हुई है आपकी, या तो बिल्कुल नहीं हुई है या फिर ना ही बहुत अच्छे से सुबह से बात हुई है। I think मुझे लगता है कि कोई चीज का उनको झटका लगा है या फिर कोई चीज उन्होंने सोचा है, कुछ आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम हुआ है, तो उस चीज को लेकर ये सुबह से you know जिस भी चीज के वजह से आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम हुआ है उसी चीज को लेकर ये सुबह से काफी ज्यादा सोच रहे हैं, बहुत ही ज्यादा सोच रहे हैं, काफी ज्यादा सोच सोच के अंदर से जल रहे हैं। कुछ अनएक्सपेक्टेड न्यूज आपके बारे में उनको या तो मिला है या फिर वो अपने दिमाग में ऐसा कुछ उन्होंने सोच लिया है, लाइक ऐसा हो गया है वैसा हो गया है, जो कि सच नहीं है, ठीक है। कुछ ना कुछ ऐसा जरूर हुआ है, ये पर्सन कुछ ना कुछ ऐसे सुबह से जरूर सोच रहे हैं और उनको बहुत एक शौक तरीके से लगा है आपके बारे में कुछ चीजें जान के।
यहाँ पर मुझे साइलेंस के साथ दिख रहा है कि बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन बहुत ज्यादा अंदाजा लगाने की कोशिश कर रहे हैं, इंट्यूशन ही इंट्यूशन के साथ you know अंदाजा लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि हो सकता है आपकी लाइफ में ये चल रहा है या फिर आपकी लाइफ में वो चल रहा है। सोर्सेज से जानने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपके लाइफ में ऐसी कुछ चीजें एक्चुअली में हुई है और उनको नहीं पता है तो किसी भी तरीके से you know उन्होंने जाना है और जान के उस चीज के बारे में और ज्यादा रिसर्च कर रहे हैं और ज्यादा जानने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आ, मुझे ऐसे दिख रही है कि ये पर्सन जितनी तेजी से आपसे दूर भाग रहे थे उनका वो रफ्तार जो है वो कम हो गया है। उन you know वो अगर ऐसे थे कि मैं बहुत ही ज्यादा बस चला जाऊंगा, बात नहीं करूंगा और अपने हिसाब से रहूंगा, अगर वो ऐसे ही बहुत ज्यादा सोचते थे तो अभी मुझे लगता है कि लाइक वो जाते जाते रुक गए हैं, जाते जाते उनका जो रफ्तार है वो स्लो डाउन हो गया है, ठीक है। ये इसीलिए हुआ है क्योंकि उनको कुछ बदलाव महसूस हो रहा है आप में। विद this guidance मुझे यहाँ पर लगता है कि हो सकता है या तो उनकी स्पिरिचुअल अवेकन हो रहा है या फिर उनको किसी ने बहुत अच्छे से मे बी समझाया है या फिर किसी से कुछ उनको बात पता चली है जो you know आपकी तरफ जो चीज लाता है वो चीज उनको किसी और से मे बी पता चला है। uh, तो उनका जो ख्यालात है आपको लेकर या फिर उनकी जो थिंकिंग है वो काफी ज्यादा बदली है। यहाँ पर मुझे एक चीज दिख रही है विद this adventure, काफी इमेच्योरिटी दिखा रहे हैं। मैच्योरली उनको चीजें हैंडल करने की जरूरत है बट वो इमेच्योरिटी दिखा रहे हैं। आपके पर्सन सुबह से मुझे लगता है किसी से बात हुई है आपको लेकर और ये थोड़े से अंदर ही अंदर थोड़े से आ, मचल रहे हैं या फिर थोड़े से आप सोच सकते हो उनको अनईजी फील हो रहा है आपके बारे में कुछ चीजें सोच सोच कर, ठीक है। यहाँ पर मुझे एक चीज फील हो रही है विद this participation, ये सुबह से उनको लग रहा है जैसे कि आपके लाइफ में कुछ सेलिब्रेशन हो रहा है या फिर आपकी लाइफ में आपकी शादी हो गई या फिर कुछ खुशियां चल रही है, आपने इनको बताया नहीं। हो सकता है ये सिर्फ you know उनका एक इल्यूजन हो जो कि वो सिर्फ सोच रहे हैं क्योंकि उनको असली बात पता नहीं है, तो उनको लग रहा है कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में हुआ है। अचानक से सुबह से वो इंटरेस्टेड और भी ज्यादा हो गए हैं आपके जीवन में, ठीक है। यहाँ पर मुझे लगता है कि ये पर्सन you know फिर एक बार सोच रहे हैं सुबह से काफी बार, फिर एक बार आप जिसको बोलते हो सेकंड चांस, इस रिश्ते में सेकंड इनिंग्स सेकंड चांस के लिए ये पर्सन सोच रहे हैं। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आ, उनको शायद रियलाइजेशन हुआ है, स्ट्रॉन्ग रियलाइजेशन मुझे दिख रहा है सुबह से कुछ चीजों को लेकर। हो सकता है हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ हो लेकिन कुछ चीजों को लेकर डेफिनेटली उनको रियलाइजेशन हुआ है और उस चीज के वजह से ही आपसे एक बार बात करना चाहते हैं। एंड यहाँ पर विद this integration हो सकता है आप दोनों ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो, लाइक दोनों मुझे ऐसे दिख रही है कि एक पर्सन यहाँ पर बहुत शांत है, दूसरा पर्सन नजर रख रहा है। हो सकता है सुबह से MORNING से आप अपना काम करने में बिजी हो, आप बहुत ज्यादा you know इस पर्सन के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हो, या फिर आप अपने लाइफ में हो थोड़ा सा इनको देखते हो आ, क्या कर रहे हैं क्या नहीं, और फिर आप अपना खुद का काम करते हो। बट ये इसने इस पर्सन ने कॉन्स्टेंटली आपके ऊपर नजर बना के रखा है कि आपकी लाइफ में एक्चुअली चल क्या रहा है, ठीक है। विद this morality मुझे लगता है कि ये पर्सन <clears throat> आपको कुछ you know इनको लग रहा है कि आपके साथ बात करना बेहतर होगा, जो प्रैक्टिकल बात करना है वो बेहतर होगा। आपके साथ जिस चीज के लिए गलत किया है उस चीज के लिए बात करके एक बार आ, माफी मांग लेना गलत होगा, सॉरी सही होगा, माफी ना मांगना गलत होगा। तो ये सारी चीजें मुझे ऐसी आ, उनकी सुबह से फीलिंग्स दिख रही है। लेकिन यस, यहाँ पर उनको आंख खुल के देखने की जरूरत है, क्योंकि डेफिनेटली यहाँ पर वो जो भी सोच रहे हैं या फिर जो भी फील कर रहे हैं, हो सकता है उनमें से बहुत सारी बात वो सिर्फ सोच रहे हैं, ख्याली पलाव हो, बट उनको एक बार आपसे बात करके चीजों को सॉर्ट आउट जरूर करने की जरूरत है। मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपके पर्सन को फील हो रहा है कि आप उनको सुबह से बिल्कुल भी याद नहीं कर रहे हो, आप अपने लाइफ में बहुत बिजी हो गए हो, या फिर आप आप उनको भूलने की कोशिश कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं एक अभिमान भी उनका हो गया है कि तुम क्यों, तुमने मुझे सुबह से ना ही एक बार कॉल किया, ना एक बार मैसेज किया, और ना ही अगर तुम्हारे लाइफ में कुछ हो रहा है तुमने मुझे बताया क्यों नहीं। लाइक उनको जैसे फील हो रहा है आप तो हमेशा यहाँ पर हो बताने के लिए, राइट। तो आपके जो पर्सन है कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि यही सब वो सोच रहे हैं। Let's see और ये पर्सन क्या सोच रहे हैं, और ये पर्सन क्या सोच रहे हैं MORNING से, ये पर्सन और क्या सोच रहे हैं। गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। MORNING से ये पर्सन क्या सोच रहे हैं। Okay, three of cups, Cancer, Scorpio, Pisces. मैंने बोला था कि उनको फील हो रहा है मे बी आपके लाइफ में कुछ सेलिब्रेशन मूवमेंट चल रहा है, आपने कुछ एंजॉय किया हाल फिलहाल और आपने उनको बताया नहीं। अगर ऐसा कुछ हुआ है तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि पिछले दो तीन दिन में अगर कुछ ऐसा हुआ है तो मुझे लगता है ये पर्सन को कुछ गलतफहमी हो गई है, लाइक आपकी कुछ चीजें थी और आपने बताया क्यों नहीं। बट uh, उसके अलावा मुझे यहाँ पर ऐसे दिख रहे हैं कि ये पर्सन अपने uh, सुबह से मे बी इनके लाइफ में कुछ बहुत अच्छी चीज हुई है जो वो आपके साथ शेयर करना चाहते हैं।
ठीक है। हो सकता है ये आपको बताना चाहते हैं आपकी कोई पास्ट मेमोरी ऐसा है जो कि जिसमें आप दोनों बहुत साथ होंगे, आज के दिन का कोई मेमोरी होगा जिसमें साथ होंगे, या फिर you know ऐसी कोई जगह उन्होंने विजिट किया होगा जहां पर आप दोनों साथ कभी गए होंगे और वो याद कर रहे हैं सुबह से, MORNING से, या फिर वो कोई चीज ऐसी जगह को लेकर याद आ गई, ठीक है। कुछ ना कुछ पुराने यादें उनको, अच्छी यादें उनके दिमाग में फिर से आ रही है। नेक्स्ट हमारे पास है the hierophant, again guidance का कार्ड ही है। एंड ये पर्सन सुबह से प्यार देने के लिए और सीखने के लिए रेडी है, ठीक है। इस पर्सन को आ, कहीं ना कहीं मुझे लगता है सुबह से ये पर्सन ऐसा सोच रहे हैं कि मैं अभी रेडी हूँ, जो भी चीजें हैं वो प्रॉब्लम अभी साइड हो गया है, मैं रेडी हूँ फिर से प्यार करने के लिए, आपको प्यार करने के लिए। एंड जो गलती उन्होंने की है वो गलती से सीखने के लिए भी ये बहुत ज्यादा रेडी है और उस गलती से सीख कर ये you know इस रिश्ते को एक अच्छी एंगल में लेके जाने के लिए सोच रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अपनी गलतियों गलतियों को इन्होंने माना भी है और उस चीज को सीखा भी है, ठीक है, कि हाँ मुझे ये गलती दोबारा नहीं करनी है। नेक्स्ट ये पर्सन सुबह से क्या सोच रहे हैं? Wow, ten of cups. ये पर्सन कुछ विश कर रहे हैं, कुछ विश मांग रहे हैं या फिर कुछ हैप्पीनेस। मुझे लगता है ये आपसे शादी के लिए सुबह से सोच रहे हैं या फिर शादी से रिलेटेड कुछ सोच रहे हैं। उनकी कुछ इस रिश्ते को लेकर विशेस है और आपको वो चीज देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। लाइक उनकी कुछ इच्छाएं हैं जो उनको अभी याद आ रही है कि मुझे इस पर्सन के साथ ये ये चीजें करना था, मैं नहीं कर पाया, इस बार जब रिकंसिलिएशन करूंगा या फिर करूंगी मैं ये करूंगी या फिर वो करूंगी। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इन, उनके विश की कुछ लिस्ट है और वो आपके साथ सोच रहे हैं कि जब रिकंसिलिएशन होगा, MORNING से सोच रहे हैं, जब रिकंसिलिएशन हो जाएगा तब ऐसा होगा, तब वैसा होगा, ठीक है। कहीं ना कहीं सुबह से ये मुझे हैप्पीली इमोशनल दिख रहे हैं, रोके धोके इमोशनल नहीं, बहुत खुश होकर आपके बारे में सोचते हैं, अपने फीलिंग्स को जाहिर कर रहे हैं, अपने दिमाग में आपके बारे में बहुत सारी चीजें सोच रहे हैं। Very good. Wow, temperance है। देखो यहाँ पर आपकी पर्सन को क्लैरिटी ऑलरेडी मिल चुकी है, सुबह से अस्सी नब्बे परसेंट उनको क्लैरिटी मिल चुकी है। अगर ये सिर्फ प्रॉब्लम था कि आगे आपके रिश्ते का फ्यूचर क्या होगा, वो आपको बक देंगे या नहीं, आप दोनों साथ रह पाओगे या फिर नहीं, एक हो गए या नहीं, तो सुबह से उनको कुछ ना कुछ चीजों को लेकर जरूर क्लैरिटी मिली है और ये पर्सन जैसे बहुत ही ज्यादा खुश हैं, खुश मुझे दिख रहे हैं।
ये काफी टाइम तक चुप रहे, अभी भी ये चुप है, लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ चुप है, चुप होकर सोल्यूशन ढूंढ रहे हैं और उनको सोल्यूशन इस रिलेशनशिप के रिगार्डिंग मिल भी चुका है, ठीक है। ये आपके साथ बहुत जल्दी शेयर करने वाले हैं। I think seven to eight hours हो गया या फिर सेवन टू एट डेज हो गया, उसके अंदर ये आपसे डेफिनेटली शेयर करेंगे कि ये क्या उन्होंने फील किया है और क्या इनकी सोच है इस रिश्ते को लेकर, ठीक है। The emperor, wow, इन्होंने चॉइसेस बनाना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। ये पर्सन बहुत स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेने वाले हैं आपके लिए। जैसे अगर ये आपके लिए स्टैंड नहीं ले रहे थे तो MORNING से सोच रहे हैं कि फैमिली के सामने स्टैंड लेंगे या फिर आपके सामने ही स्टैंड लेंगे, जो गलती किया है उस चीज का माफी मांगेंगे और स्टैंड लेंगे, ठीक है। लाइक मुझे कोई नहीं रोक सकता, मैं जो भी करना चाहूंगा वो करूंगा, ठीक है। ऐसा सोचकर ये पर्सन मुझे आपके लिए स्टैंड लेते हुए मुझे दिख रहे हैं। और दूसरा मुझे ऐसे दिख रहा है ये पर्सन आपको ऊपर से बहुत ज्यादा मे बी रूड दिख रहे हैं कि वो बहुत ज्यादा रूड हैं, लेकिन अंदर से लाइक वो रूड नहीं है। This person is like coconut, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है किंग ऑफ कप्स। बहुत प्यार आ रहा है सुबह से इस पर्सन को आपके ऊपर, ठीक है। लाइक इनको लग रहा है कि जैसा मैं मोड़ूंगा चीजें उस तरीके से मोड़ जाएंगी। वो आके इजहार करेंगे, थोड़ा सा अपने फीलिंग्स का, प्यार का इजहार करेंगे और आप तुरंत मान जाओगे, उनको लगता है। और मुझे ऐसे दिख रही है कि सुबह से बहुत ज्यादा उनको बहुत इमोशनल फीलिंग भी आई है आपको लेकर, बहुत ज्यादा मुझे ओपन होते हुए दिख रहे हैं। लाइक मुझे हाँ ये फीलिंग्स है, मुझे फीलिंग में you know accepting feelings accept कर रहे हैं या आपको फीलिंग्स को, मुझे इस तरीके से दिख रहा है। बहुत पॉजिटिविटी मुझे दिख रही है सुबह से, उनकी फीलिंग्स बहुत पॉजिटिव दिख रही है, इमोशनल बहुत ज्यादा दिख रहे हैं। एंड नेक्स्ट हमारे पास है नाइट ऑफ पेंटिकल्स, मूवमेंट का कार्ड है। हो सकता है इस पर्सन को टाइम लगे, ये पर्सन थोड़ा टाइम ले आपसे बात करने के लिए, बट ये डेफिनेटली आपसे बात करेंगे। And it's all about stability, ठीक है, सिक्योरिटी। ये आपके you know ये आपको सिक्योरिटी देना चाहते हैं, रिलेशनशिप का सिक्योरिटी कि मैं तुम्हें कभी भी छोड़ के नहीं जाऊंगा, ठीक है। और ये पर्सन थोड़ा सा उस वे में सोच रहे हैं, लॉन्ग टर्म डिसीजंस के बारे में सोच रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए वो सोच रहे हैं। बहुत अच्छी बात है। हालांकि ये एक्शन लेने से पहले एक बार you know वो और सोचेंगे, बट फीलिंग्स उनकी काफी पॉजिटिव मुझे दिख रही है। और एक दो कार्ड देखते हैं और ये पर्सन MORNING से क्या सोच रहे हैं।
जस्टिस, वाओ, फेयरनेस की बात यहाँ पर हो रही है, सच बोलने की बात यहाँ पर हो रही है। अगर हीलिंग यहाँ पर कहीं लिया जा रहा है तो काफी मुझे लगता है इफेक्टिव हो रहा है आपका हीलिंग। तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि आपके पर्सन आपको सच बताना चाहते हैं, जो चीजें फेयर है वो बताना चाहते हैं। अगर कुछ ऐसी बात आपको नहीं पता है या फिर जाने अनजाने में इन्होंने कुछ गलत कर दिया है आपके साथ, या you know आपके साथ वो फेयरनेस करना चाहते हैं, ट्रूथ बाहर लाना चाहते हैं और जस्टिस यहाँ पर होगा मुझे दिख रहा है। Within seven to eight hours आपको कोई गुड न्यूज मिल सकता है, आपके साथ जस्टिस होगा, ठीक है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, I hope आपको पसंद आई और मिलते हैं अगले रीडिंग पर। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye guys.